Hello students, welcome to D Saraswati Academy. आज मैं class 10th के इंग्लिश के पहले chapter A letter to God के सारे क्वेश्चंस का answer करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। तो इस चैप्टर का पहला प्रश्न है, what did Lencho hope for? Lencho को क्या आशा थी? इसका answer है, Lencho hoped for a good rain. Lencho को एक अच्छी बारिश की उम्मीद थी because it was much needed for a good harvest, क्योंकि अच्छी फसल के लिए इसकी बहुत आवश्यकता थी। दूसरा प्रश्न है, why did Lencho say the rain drops were like new coins? Lencho ने क्यों कहा कि बारिश की बूंदें नए सिक्कों की तरह थी? इसका answer है, Lencho compared the rain drops with new coins. Lencho ने बारिश की बूंदों की तुलना नए सिक्कों से की because they were promising him a good harvest, क्योंकि वे जो बूंदें थी उसे अच्छी फसल का वादा कर रही थी, रिजल्टिंग इन मोर प्रॉस्पेरिटी, जिसके परिणाम स्वरूप उसे अधिक समृद्धि मिलती, समृद्धि मिलती। ओके, तीसरा प्रश्न है, how did the rain change? बारिश कैसे बदली? What happened to Lencho's field? Lencho के खेतों का क्या हुआ? इसका answer है, the rain changed into hailstones. बारिश ओलों में बदल गई। As a strong wind began to flow blow, जैसे ही तेज हवा चलने लगी, and huge hailstones began to fall along with the rain, और वर्षा के साथ साथ बड़े बड़े ओले गिरने लगे। ओले का मतलब बर्फ के टुकड़े जो गिरते हैं आसमान, बारिश के साथ आसमान से, उसे ही ओले कहते हैं। All the crops in Lencho's field got destroyed by the hailstones. Lencho के खेत की सारी फसलें ओलों से नष्ट हो गई। अगला प्रश्न है, what were Lencho's feelings when the hail stopped? जब ओलावृष्टि रुकी तो लेंचो की भावनाएं क्या थी? इसका answer है, after the hail stopped Lencho was filled with sorrow. ओलावृष्टि रुकने के बाद लेंचो दुख से भर गया। अगला प्रश्न है, who और what did Lencho have faith in? Lencho को किस पर या क्या विश्वास था? What did he do? उसने क्या किया? इसका answer है, Lencho had firm faith in God. Lencho को ईश्वर पर यानी भगवान पर दृढ़ विश्वास था। ही बिलीव्ड दैट, उसका मानना था कि God helps everyone in one's problems. भगवान हर किसी की परेशानियों में मदद करते हैं। He wrote a letter to God. उसने भगवान को एक पत्र लिखा, demanding him a hundred pesos to sow his field again, जिसमें उसने अपने खेत में दो, दोबारा बुआई करने के लिए सौ पैसों की मांग की। किससे? भगवान से। तो अगला प्रश्न है, हु रेड द लेटर? पत्र किसने पढ़ा? इसका आंसर सिंपल है, post master read the letter. Letter किसने पढ़ा? पोस्ट मास्टर ने। अगला प्रश्न है, what did the post master do after reading a letter? Lencho का पत्र पढ़कर पोस्ट मास्टर ने क्या किया? ठीक है, इसका आंसर है द पोस्ट मास्टर लाफ्ट। पोस्ट मास्टर क्या हुआ? हंस पड़ा। When he read Lencho's letter, जब उसने लेंचो का पत्र पढ़ा। अगला प्रश्न है, was Lencho surprised to find a letter for him with money in it? क्या लेंचो को यह देखकर आश्चर्य हुआ कि उसके लिए पैसों से भरा हुआ एक पत्र था? इसका आंसर है no, Lencho was not surprised. नहीं, लेंचो को आश्चर्य नहीं हुआ। To receive a letter with money from God. भगवान के द्वारा भेजा हुआ एक पैसों वाला पत्र देखकर लेंचो को आश्चर्य नहीं हुआ। Because he had full faith that God would help him, क्योंकि उसे पूरा विश्वास था कि भगवान उसकी मदद करेंगे। अगला प्रश्न है, what made Lencho angry? Lencho को किस चीज के वजह से गुस्सा आया? ठीक है, इसका आंसर है there were only seventy pesos in the envelope. उसको जो लिफाफा मिला था उसमें क्या थे? केवल सत्तर पैसों थे। Whereas Lencho had demanded a hundred pesos, जबकि लेंचो ने सौ पैसों की मांग की थी। The difference in the amount made him angry. ये जो रकम थी, आ, उसने सौ पैसों मांगा था, उसे मिला सिर्फ सत्तर रुपए, सत्तर पैसों। तो इस रकम में जो अंतर थी उसी के वजह से वो नाराज हो गया था, गुस्सा हो गया था। अगला प्रश्न है, who does Lencho have complete faith in? Lencho को किस पर पूरा भरोसा है? Which sentences in the story tell you this? कहानी के कौन से वाक्य आपको यह बताते हैं? ठीक है, यही प्रश्न है। इसका आंसर है Lencho has complete faith in God. Lencho को भगवान पर पूरा भरोसा है। देयर आर फ्यू सेंटेंसेस, कुछ लाइनें हैं विच शोज दिस, मतलब कहानी की कुछ लाइनें हैं जो इस चीज को बताती हैं कि लेंचो का भगवान पर पूरा भरोसा था। तो पहला है, but in the hearts of all who lived in that solitary house in the middle of the valley there was a single hope, help from God. मतलब कि उस जो घाटी में जितने भी लोग रहते थे उस सिंगल घर में, उन घर के सभी सदस्यों में क्या था, एक ही होप था, एक ही आशा थी भगवान के मदद की। दूसरा है sentence, all through the night Lencho thought only of his one hope, the help of God, whose eye sees as he had instructed see everything. दूसरा यही है सेंटेंस कि पूरी रात लेंचो यही सोचता है कि भगवान जो है उसकी मदद करेंगे क्योंकि भगवान की आंखें सब कुछ देख सकती है। अगला प्रश्न है, why does the postmaster send money to Lencho? Postmaster Lencho को पैसे क्यों भेजता है? Why does he sign the letter God? वह पत्र पर भगवान के नाम का हस्ताक्षर क्यों करता है? ठीक है, इसका आंसर है the postmaster sends money to Lencho. Postmaster ने लेंचो को पैसा भेजा। मनी का मतलब धन होता है वैसे, तो पैसा ही भेजा। In order to keep Lencho's faith in God alive and firm, ताकि क्या है, लेंचो का ईश्वर में जो है विश्वास वो जीवित रहे और दृढ़ रहे, मतलब कि पक्का विश्वास रहे। As he was completely moved by it, क्योंकि वह इससे पूरी तरह प्रभावित हो गया था। कौन प्रभावित हो गया था? पोस्टमास्टर। ठीक है, ऑन बिहाफ ऑफ गॉड, वह ईश्वर की ओर से। ठीक है, he signs the letter God, उसने भगवान का हस्ताक्षर किया पत्र पर। ठीक है, किसने किया? पोस्टमास्टर ने। So that Lencho's faith does not get shaken, ताकि लेंचो का विश्वास भगवान से ना हिले, इसलिए उन्होंने क्या किया था, पत्र पर भगवान के नाम का हस्ताक्षर कर दिया था। अगला प्रश्न है, did Lencho try to find out, क्या लेंचो ने यह पता लगाने की कोशिश की who had sent the money to him, कि उसे पैसे जो है किसने भेजे हैं। वाई और वाई नॉट, क्यों या क्यों नहीं। इसका आंसर है no, Lencho did not try to find out, नहीं, लेंचो ने यह जानने की बिल्कुल कोशिश नहीं की। Who had sent the money to him, कि उसे पैसे किसने भेजे थे। Because he had complete faith in God, क्योंकि उसे भगवान पर पूरा भरोसा था। लास्ट है प्रश्न, who does Lencho think has taken the rest of the money, what is the irony in the situation. Lencho को क्या लगता है कि बाकी पैसे किसने ले लिए हैं, और इस स्थिति में व्हाट इज द आयरनी, इस स्थिति में, इन दिस सिचुएशन, यानी कि इस स्थिति में क्या विडंबना है, ठीक है, क्या व्यंग्य है। तो इसका आंसर है Lencho thinks that the post office employees have taken the rest of the money. Lencho को लगता है कि डाकघर के कर्मचारियों ने बाकी के पैसे ले लिए हैं। As he had demanded a hundred pesos from God, क्योंकि उसने भगवान से सौ पैसों की मांग की थी।
And in the letter there was only seventy pesos, और पत्र में केवल सत्तर पैसों थे। The irony in this situation is that, इस स्थिति में यह विडंबना है कि Lencho suspects those people who helped him in his problem. Lencho उन लोगों पर संदेह करता है जिन्होंने उसकी, उसके प्रॉब्लम में यानी कि उसकी समस्या में, उसके परेशानी में उसकी मदद की थी। And tried to keep his faith alive in God, और ईश्वर में उसकी आस्था को जीवित रखने की कोशिश की थी। उन्हीं लोगों पर लेंचो क्या कर रहा था, अ, संदेह कर रहा था कि इन्हीं लोगों ने मेरे पैसे चुराए हैं। तो यही था इस चैप्टर का सारा question answer. अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ यार लाइक कर देना वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही ये वीडियो अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करना, मैं भी देखूं आपका बेस्ट फ्रेंड कौन-कौन है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।